Hi, I am Sushmita Banerjee. पता है दुनिया में इतने झगड़े क्यों होते हैं? क्योंकि एक जैसा सोचता है, दूसरा वैसा नहीं सोचता, तो वहाँ पे झगड़े होते हैं। तो क्यों ना हम दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू को भी समझें और उसे अपने mind में डाल दें। और ऐसा बस तब ही पॉसिबल होगा जब हम open minded होंगे। तो आइए आज इसके बारे में बात करते हैं। पिछली बार मैंने कुछ न्यू ईयर कोट्स बताई थी, आप इंटरेस्टेड हो तो जाके देख सकते हो। चलिए तो आज का video फटाफट स्टार्ट करते हैं। Have a change. अगर हम घिसी पिटी जो भी करते हैं वैसा ही करते रहेंगे तो हमारा माइंडसेट भी वैसा ही रहेगा। तो अपने रूटीन में कभी-कभी थोड़ा ब्रेक लाओ और नई चीज़ें ट्राई करो, तो आप कुछ नया एक्सपीरियंस करोगे। वैरायटी ऑफ कन्वर्सेशन। कहा जाता है कि हम जैसे लोगों के साथ रहते हैं हमारा माइंडसेट भी वैसा ही बन जाता है। तो आप अलग-अलग लोगों के साथ मिलो, बातें करो, तो आपको बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा। ट्रैवल। चलो अब एक कहानी बताती हूँ। बहुत पहले एक कुएँ में एक मेंढक रहता था और उसके सारे दादा परदादा जो भी थे सभी वहीं पे रहते थे। एक दिन कुएँ के ऊपर उसने एक हंस को देखा और हैरान हो गया, क्योंकि उसने कभी हंस देखी ही नहीं थी, क्योंकि वो कभी कुएँ से बाहर नहीं निकला था ना। लेकिन हंस ने तो बहुत मेंढक देखी थी। तो वो दोनों बातें करने लगे और हंस ने मेंढक को पूछा, क्या तुमने कभी बाहर की दुनिया देखी है? मेंढक हंसने लगा। उसने बोला, ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो हंस ने उसे बोला, इससे बाहर भी एक दुनिया है जहाँ बहुत कुछ है, तुम्हें तो पता ही नहीं है दुनिया होती क्या है, और तुम इस कुएँ को ही अपनी दुनिया समझ के बैठे हो। चलो मैं तुम्हें दुनिया दिखाता हूँ। और मेंढक हंस के पीठ पे बैठ गया और सारी दुनिया, वो हरे भरे पेड़, खूबसूरत से फूल देख के बहुत खुश हो गया। तो आप भी उस मेंढक की तरह मत बनो। दुनिया में बहुत कुछ है, अपने कुएँ से बाहर निकलो और देखो कितना कुछ है जानने को।
रीड। जितने किताबें पढ़ोगे उतनी ही open minded बनोगे। अभी अभी मैंने एक किताब पढ़ी, clear light of day by Anita Desai. तो वहाँ पे ना एक बहन है बीम, जो कि अपने भाई राजा से कई सालों से गुस्सा है और उससे बात भी नहीं करती, मिलने भी नहीं जाती। पर एक दिन वो ना एक हिस्ट्री की किताब पढ़ती है और उसके बाद उसका गुस्सा मानो यूँ गायब हो जाता है और उसको मिलने भी बुलाती है। तो ये है किताब की पावर। बुक्स आपकी mind खोल देगी और आप दूसरों को भी अच्छे से समझ पाओगे। लिसन। बोलने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है सुनना। बस अपने एक ही तरह के सोच में बंद होके मत रहो, सबकी सुनो, चाहे उनका ओपिनियन आपसे कितना भी अलग हो। उनके पॉइंट ऑफ व्यू को समझो, सोचो, अच्छे से सोचो और फिर आपको जो सही लगे वो करो। तो दोस्तों, अगर आप ये ट्राई करोगे तो आप ज़रूर open minded हो जाओगे। मत समझो इसको सही और उसको गलत। कभी-कभी गलत भी सही होता है और सही भी गलत। mind को ओपन रखो, चीज़ों को अलग नज़रिए से देखो, शायद वो दिख जाए जो पहले ना देखा हो। video हेल्पफुल लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday और Saturday को। Good bye and open your mind.